साफ तर पर देखना है कि वहाँ से भी क्या तस्वीर निकल कर सामने आती है क्या कुछ राहूल कांदी की तरफ से कहा जाता है और जिस तरीके से फिलहाल अलग-लग उनिवर्स्टीज में राहूल कांदी पहुंच रहे हैं अलग-लग उर्गनाइजेशन्स में पहुंच रहे हैं लगातार उनकी तरफ से बयानबाजी भी सामने आ रही है और साफ तोर पर एक बार फिर से ये बड़ी रैली है विदेश की धर्ती पर ऐसी जो रैली है वो ये पहली बार इस तरीके की जो तस्वीरे हैं वो देखने को मिलेंगी किस तरीके से रहूल कांदी के द्वारा इस रैली को संबोदित किया जाएगा और कितनी जो संख्या है वो यहाँ पर पहुँचेंगी भारते समुदाय के लोगों की भी रहूल कांदी को सुनने के लिए तो नियॉर्क के मेडिसन स्कॉयर में रहूल कांदी संबोदित करेंगे इस बड़ी रैली को साथ तो पर भारते समुदाय के लोग भी मौजूद होंगे बड़ी संख्या में इस्थानिय लोग भी मौजूद होंगे किस तरीके से राहूल गांधी यहाँ पर क्या चीज़े कहते हुए नजर आते हैं यह देखना होगा अपने संबोधन के दोरा लेकिन फिलाल विदेश का यह दोरा राहूल गांधी का बना हुआ है बड़ी संख्या में यूत भी कही न कहीं उनको सुनने के लिए महुचता है अलग लग कार्वों के तहट इस रैली को लेकर फिलाल का जा रहा है कि बड़ी संख्या में यहां पर भी यूवा मौजूद रहेंगे भारते समुदाय के यूवा और साफतर पर स्थानिय लोग भी मौजूद रहेंगे New York के Madison Square Garden में यह रैली रहेगी जिसको राहुल गांधी संबोधित करेंगे तो विदेश का दोरा राहुल गांधी का इस समय बना हुआ है और साफतर पर एक मुख्यविपक्षी पार्टी के मुख्यविपक्षी नेता के तौर पर इस समय पहुंचे हुए हैं विदेश की धर्ती पर राहूल गांधी और इसी के साथ नियोर्क में बड़ी रैली को सम्बोदित करेंगे भार्त्य समुदाय भी बड़ी संख्या में मौझूद रहेगा